अस्सलाम वालेकुम students, this is Ibrahim. Audit procedure के ऊपर अगर आप देखें तो audit प्रोसीजर के जो सवाल होते हैं वो रिस्क के साथ भी आते हैं और उसके ऊपर आइसोलेटेड सवाल भी आते हैं। सही है। आ, हमने बहुत से प्रैक्टिस क्वेश्चंस करे हैं, ऑलमोस्ट पिछले 10-12 साल के प्रैक्टिस क्वेश्चंस हम कर रहे हैं, ACCA भी कर रहे हैं, ICAEW भी कर रहे हैं, कुछ और प्रोफेशनल बॉडीज MS7 के सवाल भी कर रहे हैं। देखें उसमें प्रोसीजर्स अगर आपसे पूछने हैं ना तो वो आपसे कहेगा जी रिस्क बताएं और रिस्क के अगेंस्ट प्रोसीजर्स बताएं, ठीक है। लेकिन रिसेंटली icap करके आ रहा है कि icap स्पेसिफिकली आपसे audit प्रोसीजर का सवाल पूछ रहा है। फॉर एग्जांपल अगर आप ये रिक्वायरमेंट देखें तो discuss the audit procedures which needs to be performed by the auditor in order to obtain sufficient appropriate audit evidence for the receivables from NPDL। सही है, ये उसने आपसे एक सवाल पूछा है। अच्छा, अगर इस सवाल को अगर आप थोड़ा गौर से देखें तो इसका मतलब वो स्पेसिफिक आपसे पूछ रहा है कि जी मुझे audit प्रोसीजर बता दें, तो वो कोई भी सिनेरियो आपके सामने रख सकता है, वो कोई भी ifrs रख सकता है, वो कोई भी सिनेरियो रख सकता है। आइए इस सवाल को पढ़ते हैं और हमने ये देखना है कि जो हमारे पास सब्सटेंटिव प्रोसीजर्स की टेक्निक थी, सही एक टेक्निक से हम दुनिया का कोई भी प्रोसीजर ड्राफ्ट कर सकते हैं। और ये मैं आपको बार बार हर सवाल करवाते हुए प्रूफ करवाता हूँ कि जो हमारे पास सब्सटेंटिव प्रोसीजर की टेक्निक थी, जो मैंने 7-8 टेक्निक्स आपको बताई थी कि इन टेक्निक्स को यूज़ करके मैं दुनिया का कोई भी audit प्रोसीजर ड्राफ्ट कर सकता हूँ। आए सवाल पढ़ते हैं, उन टेक्निक्स को देखते हैं और उस टेक्निक्स की मदद से हम एक अच्छे आंसर ड्राफ्ट करने की कोशिश करते हैं। देखिए, you are planning the audit of JPL for the year ending 31 December 2021. JPL owns and operates an electricity generation power plant of 1500 megawatt. JPL sell all the electricity produced to a government entity, NPDL. There have been continuous delays in clearing the invoices raised to NPDL. This has resulted in the significant increase in trade receivable. थोड़ा सा खतरनाक वर्ड जो यूज हो रहा है वो हो रहा है ट्रेड रिसीवेबल, सही कि ये आपका वर्ड है। अच्छा, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं बच्चों। JPL's management has informed you that on 21 August 2021, all the electricity producer have signed a MOU, Memorandum of Understanding, with the government of Pakistan, which under which the GOP has provided its guarantee for all the invoices pertaining to 2013 and onwards, and a payment of 30% will be made on 31 December 2021 and the remaining 70% would be made over a period of 3 years. Late payment surcharge will be charged on KIBOR basis, which was earlier charged at an annual rate of 15%. Discuss the audit procedures which needs to be performed by the audit firm in order to obtain sufficient appropriate audit evidence for the receivables from NPD. तो बड़ा स्पेसिफिक सवाल उसने आपसे 7 नंबर का पूछा कि मुझे रिसीवेबल के अगेंस्ट कुछ audit प्रोसेस बता दें। देखें, इसको करने से पहले मैं आपके सामने कुछ सिनेरियो डिस्कस करूं और कुछ अच्छा, अगर आप पाकिस्तान, तो ये सवाल देखें, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है audit के पेपर में कि आपके पास एक अच्छा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर आपके पास एक अच्छा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस नहीं है, एक अच्छा प्रैक्टिकल एक्सपोजर नहीं है, आ, तो चीज़ें थोड़ी सी मुश्किल होती हैं। हमारे सराउंडिंग जितनी भी चीज़ें हो रही होती हैं उसके ऊपर कोई ना कोई ifrs लाजमी ट्रिगर कर रहा होता है और इसके बेसिस पे कोई ना कोई आईजेड ट्रिगर कर रहा होता है। इस पूरी इक्वेशन को अगर आप गौर से देखें तो यहाँ पे हमारे पास एक तरफ के इलेक्ट्रिक है, के इलेक्ट्रिक एसएसजीसी को पैसे नहीं देता है, सही है। तो एसएसजीसी आगे ओजीडीसीएल और जीएचपीएल और पीपीएल ये जो कंपनीज हैं इनको पैसे नहीं देता। इसी तरीके से हमारे पास एक तरफ पीएसओ है, पी एक तरफ हमारे पास पाकिस्तान स्टील मिल है, पाकिस्तान स्टील मिल भी एसएसजीसी को पैसे पे नहीं करता। तो एसएसजीसी, तो इसका मतलब है एक गवर्नमेंट ओन्ड एंटिटी डिफ़ॉल्ट करती है, उसकी वजह से अगली गवर्नमेंट ओन्ड एंटिटी दूसरी गवर्नमेंट एंटिटी को पे नहीं करती। हाँ, कुछ मेरे पास यहाँ पे foreign oil and gas companies भी हैं, एसएसजीसी उनको टाइमली पेमेंट करता है, लेकिन ओजीडीसीएल, जीएचपीएल, पीपीएल इनको पेमेंट नहीं करता। उसका रीज़न है, वो कहता है कि जी मेरे पास जब गवर्नमेंट ओन्ड एंटिटी से पैसा नहीं आया तो मैं आगे पैसा क्यों पे करूँ, सही है। तो ये देखें, तो ये जो चीज़ जितनी भी कहलाती है ये हमारे पास कहलाती है सर्कुलर डेट, ये हमारे पास बच्चों कहलाती है सर्कुलर डेट। अच्छा, हमने ये देखना है कि अगर आप इस सवाल को थोड़ा गौर से देखें तो सवाल में ये आपसे पूछ क्या रहा है, सवाल में आपसे ये कह रहा है, सवाल में आपसे ये कह रहा है कि जी देखें आप एक कंपनी है जो कि पावर जनरेट कर रही है, सही है, आपका आप पावर जनरेशन सेल किसको कर रहे हैं, आपका एक अदद कस्टमर है जो कि गवर्नमेंट ओन्ड है। ये जो कस्टमर है, ये जो कस्टमर है ये आपको टाइमली पेमेंट नहीं कर रहा, ये आपको टाइमली पेमेंट नहीं कर रहा। ये एक छोटा सा मसला है सवाल में। और अगर थोड़ा सा और गौर से देखें तो इसके अंदर जो सबसे बड़ा मसला वो ये है कि यहाँ पे फिर एंटर हुई हमारे पास गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने आप पावर जनरेटर, आपकी कंपनी और जितनी भी पावर जनरेशन कंपनी थी उनके साथ एक एमओयू दाखिल किया, एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग आया। उसने कहा जितनी भी पेमेंट है आपको, जो पुरानी है जो नई है वो टाइमली मिलेगी, सही है, और कितने सालों में मिलेगी आपको, जो नई पेमेंट है वो टाइमली मिलेगी, जो पुरानी पेमेंट है वो एक से तीन साल में कुछ आपको पेमेंट्स रिसीव्ड हो जाएंगी, और अगर हम लेट करेंगे तो आप उसके ऊपर लेट पेमेंट सरचार्ज भी चार्ज कर लीजिएगा। ये आपके सामने एक सिंपल सा सवाल है बच्चों। सवाल अगर हम गौर से देखें क्या मसला हो सकता है, वो आपसे कह रहे हैं audit प्रोसीजर बताएं। देखें जब भी वो आपसे कहता है ना audit प्रोसीजर बताएं, आपने सवाल में अपने आप को एब्जॉर्ब करना पड़ेगा, आपने सिनेरियो को इवेल्युएट करना पड़ेगा और आपने ये सोचना होगा कि यार मेरे पास क्या की audit प्रोसीजर हो सकते हैं, ठीक है। सबसे पहली चीज़, ये इतना बड़ा मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, ये इतना बड़ा मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, आपको नहीं लगता कि आपको minutes of the meeting of board of directors देखने चाहिए या दोस्त विद गवर्नेंस देखने चाहिए? क्यों? बिकॉज ये सारे मामलात यहाँ पे तय पाए होंगे, सही है। अगला काम आप ये कर लें कि आप इंस्पेक्ट कर लें एमओयू, ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसीजर है कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग इसलिए इंस्पेक्ट करना है आपने ताकि आपको पता चल जाए कि इसकी टर्म्स एंड कंडीशन क्या है, सही है। एमओयू आपने इसलिए इवेल्युएट करना है ताकि आपको टर्म्स एंड कंडीशन, सवाल में जितनी भी चीज़ें लिखी हैं कि इतना परसेंट लेट मिलेगा, एक साल, दो साल, तीन साल, ये सारी चीज़ें आपको टर्म्स एंड कंडीशन इवेल्युएट करने के लिए आपको एमओयू इंस्पेक्ट करना पड़ेगा। अच्छा, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने लेटर से आपको गारंटी प्रोवाइड की है, तो आप चाहें तो वो गारंटी का लेटर भी देख सकते हैं।
ये काम भी आप कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ प्यारे बच्चों, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो ये है कि अब आपने accounting के पर्सपेक्टिव से सोचना है। ये थोड़ा सा आपने audit के पर्सपेक्टिव से ये डॉक्यूमेंट देख लिया, ये डॉक्यूमेंट देख लिया, ये डॉक्यूमेंट देख लिया, थोड़ा आपने accounting के पर्सपेक्टिव से सोचना है। accounting के पर्सपेक्टिव किस तरह से सोचना है, थोड़ा सा यहाँ पे एनालाइज करिएगा सवाल को। देखें हमारे पास, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है बच्चों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप सवाल देखें एमओयू के टर्म्स क्या हैं, ये एमओयू के टर्म्स है, सही है। The GOP has provided its guarantee for all the invoices pertaining to the year 2013 and onwards. A payment of 30% will be made on 31 December 2021 and the remaining 70% payment would be made over a period of 3 years. तो अगर इस तरीके का सवाल आता है तो मेरे लिए बड़ा आसान हो जाता है कि मैं एक काम ये कर सकता हूँ, मैं एक काम ये कर सकता हूँ कि मैं कहता हूँ ठीक है, मैं एमओयू को इंस्पेक्ट करूँगा। क्यों इंस्पेक्ट करूँगा? इसलिए ताकि मैं चेक कर सकूँ कि क्या वाकई में जीओपी ने गारंटी प्रोवाइड की भी है कि नहीं की। ये एक काम कर लें, ये एक क्वेश्चन लिख लें आप। उसके बाद 30% payment will be made on 31 दिसंबर 2021। तो मुझे बताएं, आप ईयर एंड audit करें 31 दिसंबर का, तो आप इसको कैसे देख सकते हैं कि 30% पेमेंट हुई है कि नहीं? आप मुझे खुद बताएं आप कैसे देख सकते हैं। आप एक काम ये कर लें कि आप इसको बैंक स्टेटमेंट से ट्रेस कर लें, बड़ा आसान हो गया, सही है। And the remaining 70% would be made over a period of 3 years. तो क्या सब्सिक्वेंटली बैंक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने पेमेंट की भी है कि नहीं करी, तो आप सब्सिक्वेंटली बैंक रिसिप्ट्स को चेक कर सकते हैं। ये आपने एक अच्छा प्रोसीजर परफॉर्म कर लिया। फिर late payment surcharge will be charge on KIBOR basis which was earlier charge at an annual rate of 15%। अच्छा, अब यहाँ पे जो मैं आपसे बात कर रहा था कि आपने accounting के पर्सपेक्टिव से चीज़ों को देखनी है, कैसे? For example 70% payment would be made over a period of 3 years. तो मुझे एक बात बताएं, आपका अकाउंट रिसीवेबल है नॉर्मली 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 करंट एसेट में क्लासीफाई होता है, लेकिन देखिए icap आपको एबनॉर्मल बनाएगा ना, वो एक एबनॉर्मल चीज़ है, वो नॉर्मल चीज़ें क्यों पूछेगा? तो अगर एक रिसीवेबल नॉर्मली करंट एसेट है, लेकिन अगर आपको ओवर द 1 ईयर के बाद मिल रहा है, एक साल के बाद मिल रहा है, तो सबसे पहली चीज़ जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि मैं चेक कर लूँ इसकी क्लासिफिकेशन। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इसकी क्लासिफिकेशन, कि मैं ये इंश्योर कर लूँ क्या, क्या मैनेजमेंट ने इसको करंट एसेट और नॉन करंट एसेट में सही क्लासीफाई किया भी है कि नहीं किया, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। फिर वो रिसीवेबल जो आपको 3 साल बाद रिसीव होना है, आपको नहीं लगता कि उसके अंदर एक सिग्निफिकेंट फाइनेंसिंग कंपोनेंट है? आपको नहीं लगता कि उसके अंदर एक सिग्निफिकेंट फाइनेंसिंग कंपोनेंट है? तो मैं एक और काम ये कर लूँगा कि मैं ये चेक कर लूँगा कि क्या मैनेजमेंट ने सिग्निफिकेंट फाइनेंस कंपोनेंट की accounting करी है और क्या फ्यूचर जो, जो भी मेरे फ्यूचर कैश फ्लोज हैं उसको डिस्काउंट किया भी है कि नहीं किया, ताकि उसको प्रेजेंट वैल्यू पे लेके आ जाए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बच्चों, इन केस अगर गवर्नमेंट ने डिफॉल्ट कर दिया, सही है, या पेमेंट टाइमली बेसिस पे नहीं आए, तो जो सबसे मुश्किल चीज़ ट्रिगर कर जाएगी वो आपकी इम्पेयरमेंट कर जाएगी। आपको इम्पेयरमेंट के भी प्रोसीजर्स परफॉर्म करने होंगे कि जी मैनेजमेंट का प्रोसेस क्या है, मैनेजमेंट ने जो एजम्पशंस लिए, लॉस गिवन डिफॉल्ट लिया है, प्रोबेबिलिटी डिफॉल्ट लिया है, क्या ये सही भी है कि नहीं है। तो आए अब इसके आंसर को देखते हैं हम, किसका आंसर हम किस तरीके से ड्राफ्ट कर सकते हैं। देखें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे पास, inspect the MOU to verify the following terms. ये सवाल से मैंने कॉपी करा है, सही है। इंस्पेक्ट, मैंने सिर्फ अपने आंसर में एक चीज़ लिखी है, मैंने अपने आंसर में एक चीज़ लिखी है और वो क्या है, इंस्पेक्ट। मैं क्या इंस्पेक्ट कर रहा हूँ, एमओयू क्यों, ताकि मैं कौन से terms, guarantee provided by the GOP सवाल से उठाया मैंने, पेमेंट प्लान सवाल से उठाया मैंने, LPS will be charge on KIBOR basis सवाल से उठाया, इनवॉइसेस पर्टेनिंग टू 2013 एंड ऑनवर्ड्स ये मैंने सवाल से उठा लिया, तो मैंने इंस्पेक्ट करके दिया उसको। अच्छा, inspect the minutes of the meeting of those charged with governance to obtain an understanding of the MOU between the company and the GOP। तो मैं मिनट्स, एक बड़ा मैटर है यार, तो बोर्ड में डिस्कस हुआ होगा, सही है। अच्छा, इंश्योर दैट, ये सुनिएगा, तो ये जो प्रोसीजर्स हैं बच्चों, ये जो प्रोसीजर्स हैं हमारे पास, ये आपके, आप कह सकते हैं ये कन्वेंशनली audit के प्रोसीजर्स हैं। ये जो आपके पास audit प्रोसीजर है कन्वेंशनली audit के प्रोसीजर, लेकिन इस पूरे पर्सपेक्टिव में अगर आपने accounting को नहीं देखी तो बहुत बड़ा मसला कर देंगे। तो अगर मैं accounting को देखूं, ensure that the ensure that the account receivable has been properly classified into current asset and non-current asset based on the revised plan. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। Trade receivable includes a significant financing component, therefore ensure that discount rate used by the management is reasonable. ये मेरा accounting पर्सपेक्टिव से मैं सोच रहा हूँ। और उसके बाद understand and evaluate the management process to identify the long outstanding receivable and to estimate the allowance for doubtful debt as per IFRS 9। मैं accounting के पर्सपेक्टिव से सोच रहा हूँ। उसके बाद मैनेजमेंट से वर्किंग लूंगा, loss given default, probable default, जो मैंने रिस्क के सवाल में भी आपको बताया था, एग्जैक्टली वही चीज़ें आ रही है। मैं सब्सिक्वेंट बैंक स्टेटमेंट देखूंगा ये असेस करने के लिए पैसा रिसीव हो भी रहा है कि नहीं हो रहा। उसके बाद मैं जीओपी के फाइल के साथ करस्पॉन्डेंस, मैं जीओपी के साथ करस्पॉन्डेंस फाइल को इंस्पेक्ट करूंगा ताकि पता चल जाए कोई और अपडेट हुई है कि नहीं हुई। तो ये अगर आप देखें तो आपने अपने प्रोसीजर्स को audit पर्सपेक्टिव और accounting पर्सपेक्टिव इस तरीके से एलोकेट करने होते हैं। थोड़ा सवाल में एब्जॉर्ब होना होता है, थोड़ा देखना होता है कि एज एन ऑडिटर मुझे ये ये डॉक्यूमेंट देखने चाहिए, डॉक्यूमेंटेशन के पर्सपेक्टिव से ये डॉक्यूमेंट मेरी फाइल में होने चाहिए, और इस सिनेरियो में ये ये accounting स्टैंडर्ड ट्रिगर हो रहा है, ये ये accounting चीज़ें आ रही हैं, तो उसको एड्रेस करने के लिए मुझे ये प्रोसीजर परफॉर्म करने पड़ेंगे बच्चों। तो ये हमारे पास एक अच्छा सवाल था, specific to the audit procedure था। अगेन मैं आपको बार बार रिमाइंड करा दूं, ये वीक हमारा रिस्क एंड प्रोसीजर का है। मैं कंटिन्यूस बेसिस पे एफर्ट्स लगा रहा हूँ, आपको क्विजेस दे रहा हूँ, audit टेस्टिंग सिस्टम के ऊपर हम सारी चीज़ें कर रहे हैं। आपकी भी जिम्मेदारी है कि आप हफ्ते में अपना वो टारगेट पूरा करें और जो मजीद सवाल की हम प्रैक्टिस कर रहे हैं उसको पहले आप खुद से अटैम्प्ट करें ताकि हमारी हर वीक असेसमेंट होती रहे। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। Thank you so much.